हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Sol Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज के इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो एमपीएस कोर्स के स्टूडेंट्स हैं, मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट्स हैं, सेकेंड ईयर में पढ़ते हैं और उन सभी के पास में MPSE 002 का सब्जेक्ट है। तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आज हम बात करने वाले हैं state and society in Latin America. अगर हिंदी में बात करें तो लैटिन अमेरिका में राज्य और समाज। इस सब्जेक्ट के बहुत सारे बच्चों के कमेंट आए कि सर अर्जेंट वीडियो चाहिए क्योंकि इसका ज़्यादा मटेरियल मिल नहीं रहा है। तो आप सभी की ऑन डिमांड पर ये मैं वीडियो लेकर हाजिर हूँ, जिसमें मैंने ओनली इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। वे सभी बच्चे जिन सभी का एग्जाम है या फिर अपकमिंग जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देखेंगे तो ये उन सभी स्टूडेंट्स के लिए रेलेवेंट वीडियो रहने वाली है, जिसमें हमने MPSE 002 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की चर्चा करी है, जिनको करने के बाद में आप सभी का एग्जाम जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा जाने वाला है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है। इस वीडियो में हम ओनली क्वेश्चंस की बात करेंगे क्योंकि आपका एग्जाम जल्द ही है, तो आप कोशिश ये करें कि सारे क्वेश्चनों को एक बार देख लें कि आप में से इनमें से कोई क्वेश्चन ऐसा तो नहीं है जो आपका रह गया। अगर रह गया तो आप उसे इस रात को कंप्लीट कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये है, लैटिन अमेरिकी समाज में चर्च की क्या भूमिका है? यानी जो लैटिन अमेरिका का जो समाज है उसमें चर्च की क्या भूमिका है, आपको इसका वर्णन करना है। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट ये है। सेकंड क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो चिली, चिली आप सभी को पता है कंट्री है, चिली की आर्थिक और सामाजिक रूपरेखा का आपको इस वाले क्वेश्चन के अंदर वर्णन करना है। ये सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आगे मैं जो इनमें भी मुझको लग रहे हैं जो आप लोगों के पेपर के लिए इंपॉर्टेंट और ज़्यादा हो सकते हैं उसके आगे मैं आईएमपी लिखूंगा। बाकी ये सारे के सारे तो इंपॉर्टेंट ही हैं और साथ ही साथ रिपीटेड भी है जो बार बार ही आपके एग्जाम में पूछे गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसमें आपसे पूछा गया है चाहे अर्जेंटीना लिखा है चाहे अर्जेंटीना लिखा है, अर्जेंटीना ब्राजील के आर्थिक एकीकरण प्रक्रिया में उद्भव और उद्गम पर आपको क्या करना है, निबंध लिखना है। निबंध लिखने का मतलब है आपको इसमें एस्से लिखना है और यहाँ पर आपको बताना है कि किस तरीके से अर्जेंटीना और ब्राजील के बीच में एकीकरण हुआ, कैसे ये दोनों आपस में जुड़ते चले गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें आपसे पूछा गया है लैटिन अमेरिका के जो समाज है उसके वैज्ञानिक द्वारा प्रतिपादित, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपसे पेपर में पूछा जाता है। निर्भरता का सिद्धांत, आपको ये वर्ड मिल जाए चाहे किसी लेखक का भी नाम आ जाए तो भी आपको सेम क्वेश्चन करना है। निर्भरता का सिद्धांत, अगर कई बार ये क्या करता है, अन्योन्य जटिल पारस्परिक निर्भरता, आपको इंग्लिश में देख लेना है। इंग्लिश में एक ही वर्ड यूज होता है जो है डिपेंडेंसी थ्योरी। अगर आप लोगों को ये वर्ड मिल जाता है तो आप समझ जाना है कि ये निर्भरता का सिद्धांत ही आपसे पूछा जा रहा है। तो ये आप सभी के चार क्वेश्चन में से दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में कल देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अमेरिका लैटिन अमेरिका में आयात और प्रतिस्थापित यानी विकल्प औद्योगिक रणनीति के गुण और दोष बताने, यानी बाहर से जो हम चीज़ों को इंपोर्ट करते हैं उसको इंपोर्ट करने के पीछे क्या रणनीति है, उसके क्या गुण है, मतलब फ़ायदे क्या है और उसके नुकसान क्या है, इसके बारे में आपको इस क्वेश्चन के अंदर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें आपसे पूछा गया है भारत के विशेष संदर्भ में, यानी भारत के साथ लैटिन अमेरिका के देशों के किस प्रकार के संबंध है, आपको ये बताना है। या सिंपली आपसे पूछा जाए लैटिन अमेरिका और भारत के संबंधों की चर्चा कीजिए, तब भी, भी आपको कंफ्यूज नहीं होना। सेम ही क्वेश्चन आप सभी को लिखना है। अगला क्वेश्चन आपकी है लैटिन अमेरिका के देशों में किए गए कृषि के सुधारों की प्रकृति और उसकी सफलता के बारे में बताना है कि लैटिन अमेरिका के देशों में किस प्रकार की कृषि व्यवस्था में सुधार किया गया है, यानी किस प्रकार के सुधार करवाए गए। ये वाला क्वेश्चन भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके ऊपर भी जो था वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो इंपॉर्टेंट तो सारे ही हैं, रिपीटेड सारे ही हैं, लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चन जो मुझको लग रहा है कि आपके पेपर में कल आपको पक्का देखने को मिलेगा। सत्तावाद में, सत्तावाद के तहत लैटिन अमेरिका में महिलाओं आंदोलन, महिला आंदोलन के बारे में आपसे क्वेश्चन कल देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर ऐसे सत्तावाचक के विरुद्ध में बताना है जो लैटिन अमेरिका की महिलाओं ने ये आंदोलन चलाए हैं या आंदोलन किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें आपसे पूछा गया है लैटिन अमेरिका में स्वदेशी समाज में किस हद तक जो राजनीतिक संस्कृति का हिस्सा है, यानी स्वदेशी समाज जो है वो किस प्रकार से राजनीतिक संस्कृति का या पॉलिटिकल कल्चर का एक पार्ट है, इसके बारे में आप सभी को इस वाले क्वेश्चन में एक्सप्लेन करना है। ये वाला क्वेश्चन भी आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए लैटिन अमेरिका में क्षेत्रवाद के विकास, यानी क्षेत्रवाद के विकास का मतलब ये है कि वहाँ पर कई सारी कंट्रीज़ है, तो वो सारी कंट्रीज़ और वहाँ पर जो रहने वाली कम्युनिटीज़ हैं वो आपस में अपनी कम्युनिटीज़ को बांट लेते हैं अपनी पहचान के हिसाब से, वो अपने आप को दूसरों से डिफरेंट बताते हैं। तो इसमें किस तरीके से इसका विकास हुआ, इसके बारे में आपको इस क्वेश्चन के अंदर एक्सप्लेनेशन देनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें आपसे पूछा गया है लैटिन अमेरिका में नागरिक समाज की भूमिका का वर्णन करें, यानी नागरिक समाज किस प्रकार का है ये आपको एक्सप्लेन करना है लैटिन अमेरिका के अंदर। तो आप सभी के लिए ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैक्सिको और क्यूबा में क्रांति होने के क्या कारण है। यहाँ पर आप सभी को पता है शासन व्यवस्था के विरुद्ध में क्रांति की गई थी और ये क्रांति बेसिकली एक नई क्रांति थी जिसने पूरे के पूरे यहाँ के प्रशासनिक ढांचे के साथ साथ आर्थिक ढांचे में भी परिवर्तन करने की कोशिश करी। तो आप सभी को ये क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार सेपरेटली पूछ लेता है, या तो आपसे मैक्सिको की क्रांति पूछा जाएगा या फिर आपसे क्यूबा की क्रांति पूछा जाएगा, इसके बारे में आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आपसे लैटिनी अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के मध्य जो संबंध किस प्रकार से विकसित हुए हैं इसके बारे में आपको इस वाले क्वेश्चन के अंदर क्या करना है, एक्सप्लेन करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14 है। इसमें आपको लातिनी अमेरिका की राजनीति में देसी समाज की क्या भूमिका है या क्यों इंपॉर्टेंट है देसी समाज के लोग वहाँ के लातिनी अमेरिका के लिए, ये वाला क्वेश्चन भी आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके एग्जाम से बार बार ही पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी की स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 15 है। अर्जेंटीना में जो मुक्त व्यापार यानी फ्री ट्रेड है और बाजार अर्थव्यवस्था के रूप में उदारवादी विचारकों की आलोचना करनी है आपको। तो वहाँ पर बेसिकली वहाँ के लोग उदारवादी विचारक जो है वो मुक्त बाजार का क्या करते हैं, विरोध करते हैं, वहाँ के लोगों का विरोध किया जाता है। तो ये क्यों किया जाता है इसके बारे में आप सभी को इस वाले क्वेश्चन में बताना है। ये वाला क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। नए और पुराने में भेद करते हुए लातिनी अमेरिका में नए सामाजिक आंदोलन कौन कौन से हैं और वो आंदोलन आखिर क्यों हो रहे हैं, क्या उसके लक्षण हैं, आंदोलन की प्राप्ति का क्या कारण है या वहाँ के लोग जो है आंदोलन क्यों कर रहे हैं, इसके बारे में आपको इस वाले क्वेश्चन के अंदर क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे भी पूछा गया है, लैटिन अमेरिका में हाल ही के अनुभव के संदर्भ में अमेरिकी विकास, आर्थिक विकास और साथ ही साथ में लोकतंत्र के बीच में संबंध बताना है। ये क्वेश्चन भी आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन आप सभी को अपने एग्जाम्स के लिए तैयार करना है। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए स्क्रीन पर ये है आपका, दक्षिण अमेरिका में एकता बाजार के क्रमतर विकास और महत्व को बताना है कि किस प्रकार दक्षिण अफ्रीका में या सॉरी दक्षिण अमेरिका के अंदर जो वहाँ की मार्केट है या एकल बाजार है लोगों के लिए वो किस प्रकार से स्थापित हुआ है, किस तरीके से काफ़ी ज़्यादा डेवलप्ड होता जा रहा है, ये आप लोगों को इस वाले क्वेश्चन में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, मैक्सिको में एक राइटर है जिनका नाम है लजारो, है ना, कार्डनिस के नेतृत्व में क्या किया, लोकनुभावना कृषि आंदोलन हुआ। बेसिकली ये कौन सा है जो जनता को पसंद आने वाला कृषक आंदोलन किया गया। तो इन्होंने किस लिए आंदोलन किया, क्या कारण था, इसके बारे में आप सभी को यहाँ पर इस वाले क्वेश्चन के अंदर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 है। इसमें आपसे पूछा गया है कि ब्राजील की आर्थिक चक्रों की प्रकृति और बुनियादी विशेषताओं की चर्चा कीजिए। यानी आपको इस वाले क्वेश्चन में ये बताना है कि ब्राजील में आर्थिक चक्र चक्र की क्या प्रकृति है और आर्थिक चक्र की क्या क्या विशेषता है, आपको ये वाला क्वेश्चन के अंदर ये एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर 21 है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अच्छा, मैंने कुछ और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आप लोगों को बता दूं मैं, एक क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, नीचे वाला क्वेश्चन नंबर 20 और, और हाँ, एक क्वेश्चन ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर 22 है। ब्राजील में आपका सेम टेरा भूमिहीन आंदोलन क्यों हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन को भी आपको करके जाना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नव सामाजिक आंदोलन की मुख्य क्या क्या विशेषताएं इसके बारे में बताइए। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपके पेपर में देखने को मिल सकता है। देखो कुछ पंद्रह से बीस क्वेश्चन ऐसे होंगे जो मैं आप लोगों को स्पेशली कह रहा हूँ कि इन इन क्वेश्चनों को कर लो। देखो अभी आपने देखा था कि क्यूबा और क्यूबा में एक अलग आंदोलन हुआ, हम मैक्सिको और क्यूबा की बात कर रहे थे, तो यहाँ पर क्यूबा में क्यों आन-, अलग आंदोलन हुआ, इस वाले क्वेश्चन के अंदर आपसे ऐसे भी पेपर में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, इसमें आपसे पूछा गया है लातिनी अमेरिका के देशों में विदेशी निवेश की क्या भूमिका है, यानी विदेशी निवेश जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो इनके लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपको यहाँ पर ये वाले क्वेश्चन के अंदर आपको ये एक्सप्लेन करना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये है कि विश्व की राजनीति में जो है लैटिन अमेरिका जो है वो क्यों आज भी इंपॉर्टेंट है, तो भाई या इसका क्या इंपॉर्टेंट रोल है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए है और एक ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप सभी को याद करना है ये सारे के सारे क्वेश्चन अगर आप लोगों ने कर लिया है तो आप लोगों को कुछ नहीं करना, अपना आराम से आराम कीजिए, अपने एग्जाम्स की तैयारी कीजिए और जितना अधिक रिवीजन कर सकते हैं आप अपना अधिक रिवीजन कीजिए। बाकी अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अगली वीडियो का जैसे ही नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए अपलोड करते हैं, क्योंकि हम सभी एग्जाम से रिलेटेड जो एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं केवल हम उन क्वेश्चनों की बात कर रहे हैं, आपका बिल्कुल टाइम बर्बाद नहीं कर रहे, क्वेश्चनों को समझा रहे हैं, चाहे आपको समझ आए या नहीं आए, ऐसा नहीं है। आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाना बताना मेरा पर्पस है और वही पर्पस मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर लेकर आया था। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप लोगों को अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिले। मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।